चतिसगड के नरायनपूर में गुड़ी आज सुभे से ही बहुत खुश देख रही थी पता चला उसके खराब साइकल ठीक होने वाली थी आपको बता दे कि तोमिया रादव की पुत्री का नाम गुड़ी है जो चतिसगड के नरायनपूर से सटे गाउं तेलसी की रहने वाल ठल पर पहुचने के अलावा घर बाहर की हर जरुत का समान जंगल से सूखी लकडी लाना हो रसोई गैस लाने के अलावा अपने घर आंगन की बाड़ी की सबजी भाजी भी भजार में बेचने का काम साइकल से करती थी लेकिन कुछ दिनों से उसकी साइकल का पहियां खराब हो गया था करोना वाइरस के संक्रमन माहमारी के चलते लोकडाउन के कारण नरायन पूर सहीत आसपास की सभी दुकाने बन थी सिर्फ जरूरी सामान की दुकाने कुछ गंटों के लिए ही खुलती थी लगता था कि जैसे पूरी दुनिया ठैर औरों की तरह हमारे समधाता जिन्दकी जीने और बसर करने के लिए कुछ समान लेने जा रहे थे उन्होंने देखा कि पेड के नीचे गुम्टी नुमा छोटी साइकल मरमत की दुकान खुली है पासी टूटी साइकल के पास मुह पर कपड़ा भांदे कोई खड़ा है एक औ में उत्सुकता जागी मैं करीब पहुँच गया अन्यास ही नाम पूछ लिया गुड़ी नाम और मजदूरी का काम करना बताया दिक्कतों का उसने पूछने पर जिकर किया था जिस पर हमारी सवादाता बोल पड़े कि सरकार द्वारा गरीब जरुतमंदू की सुईधा और सुहिलियत के लिए कुछ फैस्टे लिए गए हैं जिससे आपका यह काम असान हुआ कुछ जरूरी दुखाने खुलने लगी हैं अब 36 गड़ के साथ नरायनपूर के लोगों की चीदगी फिर से धीरे-धीरे पट्री पर लोट रही है वही साइकल पंक्चर और छोटी लोग काफी खुश हैं उनकी आठिक तंगी की समस्या भी दूर होने लगी है कुछ लोगों ने इसके लिए सरकार का शुक्रिया भी कहा है नरायनपूर से समधाता गेंदलाल मरकान की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस्ट पर पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल सेंट्री एर कंदिए लुष ग्रीम लॉंड्स रेट लाइकन अपरफेक वेन्यू वूदिंग लॉदिंग एंद पार यह राजगरणा एंज यूति गारन आज भीड़री डंट आज बैकट एंटर्प्राइज